आज मैं हम लोग के बीच में धर्मेंद्र कुमार कनौजिया, पिता का नाम श्री जियालाल कनौजिया, ग्राम पोस्ट अरई, जलालपुर, अम्बेडकर नगर से आप हैं। आपका सिलेक्शन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड टी जी टी दो हज़ार इक्कीस में हिंदी के पद पर हुआ और आपने जी आई सी प्रवक्ता में भी प्रारंभिक परीक्षा आपने उत्तीर्ण किया था और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के प्रवक्ता में भी आपने आपका रिटर्न परीक्षा आपने उत्तीर्ण किया। इसमें वर्तमान में आप Gandhi memorial inter college Bahadurganj Ghazipur में आप चयनित हैं और धर्मेंद्र कुमार जी कनौजिया नौ से ग्यारह बैच से हैं, जो आपका सिलेक्शन जनरल में हुआ। और इसके अलावा आपने जी आई सी, जूनियर, नेट कई परीक्षाएं आपने उत्तीर्ण किया है। इसमें वर्तमान में आप एक सफल शिक्षक के रूप में और बहुत ही मेहनत करके आपने इतना ही कम समय में आपने ये सफलता हासिल की है, जो आज हम लोग के बीच में है। बहुत से लोग निराश होते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, तो धर्मेंद्र कुमार जी अपनी सफलता के बारे में बताएंगे कि किस तरह के हम लोग पढ़ाई करते हैं और कोई कर सकता है और उस मंजिल को पा सकते हैं।
मैं सर्वप्रथम Shri S L Verma sir के चरणों में श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। मैं धर्मेंद्र कुमार कनौजिया, ग्राम व पोस्ट अरई, जलालपुर, अम्बेडकर नगर का रहने वाला हूँ। मैं नौ से बारह बैच नौ से ग्यारह बैच का यहाँ पे स्टूडेंट रहा हूँ और मेरा जो है गाजीपुर में चयन हुआ है, Gandhi memorial inter college Bahadurganj. मैं यहाँ पे सुबह के बैच से पढ़ रहा हूँ। और
अच्छा धर्मेंद्र जी, आपके अनुसार कितने समय पढ़ाई करना चाहिए, क्योंकि आपने जूनियर, जी आई सी, नेट और पी जी टी और जू, जूनियर में भी और टी जी टी सभी परीक्षाएं आपने उत्तीर्ण किया है, तो आपके अनुसार कितना समय देना चाहिए पढ़ाई पे अपने करियर को बनाने के लिए?
सर जी, पढ़ाई पे पढ़ाई का मतलब है कि हमें जितना हमारे पास टाइम हो तो उतना हमको पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसका कोई लिमिट नहीं है कि हमको इतने घंटे पढ़ना चाहिए, इतने कम इतने इतने घंटे पढ़ना चाहिए। हमारे पास जितना समय मिले हमको उसको ईमानदारी से उपयोग करना चाहिए और जितना ज़्यादा हम पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा हमें हमारा तैयार भी होगा और हम आगे भी बढ़ेंगे, तभी हम कंपटीशन को बीट कर पाएंगे। और थोड़े समय में हम T G T P G T इतना आसान से क्वालिफाई नहीं कर सकते हैं।
अच्छा, आप किस किन की बातों को सुन करके या कोई सफल हुए होंगे उनको देख करके आपने निर्णय लिया पढ़ना?
आ, हम जो है मान हमारे जो श्री जय हिंद जी हैं, मैं उनके साथ में आया था और उनसे बहुत प्रभावित भी हुआ था। टेस्ट में आया तो मेरा पहला टेस्ट इक्यानवे नंबर था, तो हम और लोग काफ़ी एक सौ बीस एक सौ पंद्रह कर रहे थे, तो हमको लगा अभी हम बहुत नीचे हैं। फिर धीरे धीरे हमारा भी नंबर बढ़ने लगा और खूब मेहनत से पढ़ने लगे। और हमारे जय हिंद के साथ में हम रहते थे तो उन, उनका भी नंबर अच्छा आता था, तो हमें हमें लगता था कि हमको भी उनके जैसा नंबर लाना चाहिए और हम उनको देख देख कर खूब पढ़ते थे।
यानी प्रतिस्पर्धा अंदर आई आपके कि हम, अच्छा ऐसा नहीं लगा कि सब लोग अच्छा कर रहे हैं तो आपको भी कितना मेहनत करने की ज़रूरत है?
जी सर। तो हम हमको यही लग रहा था कि जितना हम पढ़ ले जाएं उतना हमारे लिए कम है, क्योंकि हमारा नंबर कम आ रहा है और इन लोगों का इतना ज़्यादा आ रहा है, तो हमको फर्स्ट रैंक लाने के लिए अगर उनसे ज़्यादा मेहनत करेंगे तभी उनको पा सकते हैं, क्योंकि वो लोग पुराने थे, वो लोग काफ़ी पढ़े हुए थे और हम नए थे, तो हमको टाइम भी हमारे पास कम ही था। तो हम यही सोच रहे थे कि उन हम भी ये पहला नंबर पहला स्थान लाएँ और इसलिए तो खूब मेहनत करके पढ़ते थे। कभी कभी आया भी।
अच्छा, संस्थान में कभी नकारात्मक नहीं आता था कि हम पढ़ रहे हैं, ऐसा ना हो कि हमारा ना हो और लोग का हो जाए?
नहीं सर, मेरा ऐसा कोई नकारात्मक सोच आया नहीं, क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस था कि मैं ले लूँगा बस। और मैं छः महीने के लिए सोच कर आया था कि छः महीने रहूँगा, क्योंकि मेरी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी। लेकिन आया, फिर यहाँ पे लॉकडाउन लग गया, फिर इसके बाद ऐसी प्रक्रियाएँ चलती रही धीरे धीरे। और
अच्छा, जब सिलेबस हम लोग पढ़ाते हैं जैसे पूरा नहीं हो पाया होगा और आप लोग ऑनलाइन मोबाइल से रहे होंगे, तो आप कभी इस पे नहीं डरे कि जो है कि हम सिलेबस नहीं पूरा किए हैं, कैसे हम पढ़ के निकाल पाएंगे?
नहीं सर, ये दिमाग में नहीं था, क्योंकि सारी चीज़ें हमारे पास उपलब्ध थी और हम बस घुमा कर वही पढ़ते थे, क्योंकि इतना बड़ा सिलेबस है तो इतने कम समय में पढ़ भी तो नहीं सकते हैं। लेकिन फिर भी हमारे पास उपलब्ध थे नोट्स, हम बस उसको रिवाइज करते थे। और ये नहीं नकारात्मक सोच मन में नहीं आया कि हम कर नहीं पाएंगे, क्योंकि सारी चीज़ें हमारे पास थी, बस हमको केवल उसको पढ़ना था और हमने ईमानदारी से उसको पढ़ा और सफलता मिली।
बराबर आपको रिजल्ट मिलते रहे।
जी सर,
और कुछ कहना चाहेंगे?
यही कहना चाहते हैं भाइयों एवं बहनों, आप लोग भी खूब मेहनत से पढ़िए और अगर निरंतर से जुड़े हैं तो <clears throat> खूब मेहनत से पढ़िए, जितना गुरुजी कह रहे हैं उतना करिए, क्योंकि वही हम लोग भी फॉलो किए हैं और आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी, क्योंकि इसीलिए कोचिंग का नाम ही निरंतर। जब हमारे अंदर निरंतरता बनी रहेगी, आप बराबर कोचिंग में आते रहेंगे और टेस्ट देते रहेंगे, तो आपको निश्चित ही एक दिन ज़रूर उस कदम को चूमेंगे जहां हम लोग पहुंचे हैं और आप लोग भी सफल होंगे।
ठीक है, बहुत अच्छा लगा धर्मेंद्र कुमार जी कि आपने इतने कम समय में आपने यू जी सी का भी परीक्षाएं उत्तीर्ण की, आप जी आई सी भी और टी जी टी और जूनियर जितनी भी परीक्षाएं आपके इस पढ़ाई के दौरान आए, आपने बहुत ही कम समय में आपने परीक्षा उत्तीर्ण करके और वर्तमान में आप टी जी टी के पद पर आप ज्वाइनिंग करके नौकरी कर रहे हैं। इसलिए निरंतर परिवार की तरफ आपको ढेर सारी बधाइयाँ।